स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में क्राफ्ट 2315। तो आज हम यूज़ करने वाले हैं, देखिए हमारे पास पुरानी पैंट होती हैं, पुरानी jeans, ट्राउज़र कुछ भी आपके पास, उन्हीं का हम यूज़ करेंगे और बिना लाइनिंग के हम इनका यूज़ करने वाले हैं। अगर jeans की पैंट का आप यूज़ कर रहे हैं तो बिना लाइनिंग के यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी काफ़ी थिक होती हैं तो उसमें लाइनिंग वगैरह की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर नॉर्मल ट्राउज़र वगैरह यूज़ कर रहे हैं, पैंट वगैरह, तो आप उसमें लाइनिंग वगैरह, राइस वगैरह, राइस बैग वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो आज के मैं आपके लिए लेके आई हूँ पूरे पाँच आइडियाज़ जो बहुत ही आपके काम आने वाले हैं। तो आई होप आपको कोई ना कोई आइडिया ज़रूर पसंद आएगा। आ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको आज की वीडियो कैसी लगी और आपको कौन से वाला आइडिया सबसे अच्छा लगा। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं हम आइडिया नंबर वन से।
आज मैं यूज़ करने वाली हूँ देखिए इस तरीके से पुरानी jeans का, और हम बनाने वाले हैं दो बहुत ही यूज़फुल आइटम, बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बनाएंगे हम इसे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, देखिए इस तरीके से लेग पोर्शन में से मैंने दोनों पीसेस कट कर लिए हैं। तो इसके लिए आप फीमेल वाली jeans भी यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आपको बड़ी वाली jeans ही चाहिए। सबसे पहले हम इसमें से स्ट्रेट पीसेस कट कर लेंगे। तो मैंने स्ट्रेट मार्क करके स्ट्रेट पीसेस हमने इसमें से कट कर लेने हैं। देखिए तो ये एक आ गया, दूसरे लेग पोर्शन में से भी यहाँ से मैं कट कर लूँगी। तो हमारे पास ये दो रेक्टेंगल पीसेस आ जाएंगे, इन्हें हम आपस में जोड़ के एक पीस करेंगे। तो ये दो पीसेस आगे देखिए मेरे पास। अब मैं इन्हें आपस में जॉइन कर लूँगी और मेरे पास एक सिंगल पीस आ जाएगा। तो इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। सिंपल सिलाई मशीन मैंने यूज़ की है, क्योंकि हम jeans का कपड़ा यूज़ कर रहे हैं तो आपको 18 नंबर की इसमें नीडल यूज़ करनी है। ये मैंने सिलाई लगा ली। अब इसे पलटते हुए इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लीजिए। तो देखिए हमारे पास एक रेक्टेंगल पीस आ गया। तो ये है मेरे पास 19 इंच और इसकी लंबाई मेरे पास आई है 30 इंच। अब हमें क्या करना है, हमें इसे चारों तरफ से फोल्ड करते हुए सिलाई से फिनिश कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से मैं फिनिश कर लूँगी। जहाँ पे यहाँ थोड़ा मोटा है, थोड़ा आराम से सिलाई लगाते हुए इसे सिलाई लगा लीजिए। तो चारों तरफ से हम इसे फिनिश कर लेंगे। ये देखिए ये से मैंने सिलाई लगाते हुए चारों तरफ से फिनिश कर लिया है। अब हमें क्या करना है, अब हम इसे आगे शेप देंगे। तो ये आ गया हमारे पास। अब आप इसे फोल्ड कर लीजिए वन फोल्ड।
फिर आपको एक और फोल्ड करना है, सेंटर में से फोल्ड करना है टू फोल्ड। यहाँ से फोल्ड करने के बाद आपको इस तरीके से फ्लैट बिछाना है इस तरफ़ से और सेम ऐसे ही दूसरी तरफ़ से भी हम फ्लैट बिछा लेंगे। ये देखिए, बस आपको कॉर्नर बिल्कुल मिलाते हुए बनाना है। ध्यान रखिए आपके सारे कॉर्नर्स अच्छे से मिलने चाहिए। ये देखिए, जैसे ये है तो बिल्कुल बराबर कॉर्नर्स हमारे मिल रहे हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ से आपको इसे इस तरीके से फोल्ड करना है दोनों तरफ़ से और ये थोड़ा मोटा हो जाएगा तो मैं इसे हाथ से स्टिच करूँगी सुई और धागे से। नीचे की तरफ़ से स्टिच नहीं करना है, देखिए यहाँ से आपको हाथ डालना है ऐसे अंदर की तरफ़ और सिर्फ़ ऊपर वाली लेयर पे स्टिच करना है, नीचे वाली लेयर पे आपको स्टिच नहीं करना है। तो यहाँ से सुई और धागे से देखिए अच्छे से मैं पूरा स्टिच कर लूँगी। बस एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, नीचे वाली लेयर आपके स्टिच ना हो। तो इसे पूरा अच्छे से हम देखिए हाथ से स्टिच कर लेंगे। ये देखिए मैंने सिल लिया इस तरीके से। तो ऊपर की तरफ है, देखिए नीचे की तरफ स्टिचिंग नहीं है। अब हम दूसरी तरफ से भी इसे स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ से मैं इसे इस तरफ को घुमा लेती हूँ और यहाँ पे भी हमने पूरा इसे स्टिच कर लिया। ये देखिए, तो ये हमारा पूरा स्टिच हो गया। ऐसे ही हमें इस तरफ से भी करना है, देखिए पूरा हम स्टिच कर लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ से स्टिच हो गया, ऐसे दिखाई देगा आपको। अब आपको पलटना है और पलटते हुए सेम इस तरफ से भी आपको इसी तरीके से स्टिच करना है दोनों कॉर्नर, जैसे हमने यहाँ किए हैं। ये देखिए, तो दोनों तरफ से हो गया, इस तरफ से भी और इस तरफ से भी। अब हमें क्या करना है, हमें चाहिए इस तरीके से स्टील वाले हैंगर। आप दूसरे वाले प्लास्टिक वाले भी ले सकते हैं। और मैं क्लोथ क्लिप यूज़ कर रही हूँ, ये पेपर क्लिप्स यूज़ कर रही हूँ। आप क्लोथ क्लिप भी यूज़ कर सकते हैं, स्टेशनरी की शॉप पे मिल जाते हैं क्लिप्स आपको ईज़िली। अगर ये आपके पास नहीं है तो सेफ्टी पिन भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब आपको इसे फोल्ड करना है। ये मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे ये वॉशेबल बनाना है। तो जब भी वॉश करना होगा तो मैं क्लिप को ईज़िली निकाल के, हैंगर को निकाल के इसे वॉश कर सकती हूँ, इसलिए मैं क्लिप्स का यूज़ कर रही हूँ। ये पेपर क्लिप हैं, आपको स्टेशनरी की शॉप पे ईज़िली मिल जाएंगे, नहीं तो आप सेफ्टी पिन भी लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से टाइटली मैंने इन्हें लगा दिया, दूसरी तरफ भी। ये देखिए, तो ये हमारा लग गया हैंगर। अब इस तरीके से देखिए मैंने बेस को खोल लिया। अब हमें कार्डबोर्ड चाहिए, तो बेस के साइज़ का मैंने कार्डबोर्ड लिया है, अच्छे से थिक बना लिया दो तीन कार्डबोर्ड को ज्वाइन करते हुए। तो देखिए हमारा ऑर्गेनाइज़र बन गया। कार्डबोर्ड हम अंदर की तरफ रखेंगे, आप चाहें तो इसे कवर करना चाहें कपड़े से कवर कर सकते हैं। ये देखिए, तो हम नीचे अलमीरा में इस तरीके से सामान रखते हैं तो ऊपर की तरफ हमारा स्पेस बच जाता है। तो इस स्पेस को कवर करने के लिए आप इस ऑर्गेनाइज़र को ऐसे लगा सकते हैं। कार्डबोर्ड मैंने अंदर डाला हुआ है तो हमारा बेस बिल्कुल स्टिफ है, शेप बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो छोटा मोटा सामान जो भी आप अंडरगारमेंट्स, बच्चों के कपड़े या जो कपड़े आप अलग से रखना चाहते हैं, कभी-कभी यूज़ होते हैं, वो आप इसमें रख सकते हैं।
तो छोटा सा ऑर्गेनाइज़र है, देखिए साइड में हमारा लग जाता है, बनाने में बहुत ही आसान है, वॉशेबल है। कार्डबोर्ड निकालिए, क्लिप खोल के आप वॉश करके दोबारा से इसे यूज़ कर सकते
चलिए शुरू करते हैं आइडिया नंबर टू से।
हैं। तो जी, तो चलिए अब हम दूसरा ऑर्गेनाइज़र बनाते हैं। तो ये जो jeans में से ही बचा हुआ मेरे पास कपड़ा था, इसमें से मैं कट कर लूँगी। देखिए ये मैंने कट कर लिया। कट करने के बाद अंदर की तरफ फोल्ड कर लीजिए और नीचे की तरफ इस पर सिलाई लगा लीजिए। ये मैंने सिलाई लगा ली। अब आपको क्या करना है, कॉर्नर्स बनाने हैं, तो साइडों से इसे इस तरीके से फ्लैट बिछाना है और यहाँ से थ्री इंच का निशान लगाते हुए इस पे आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए ये मैंने सिलाई लगा ली। सेम ऐसे ही सिलाई आपको दूसरी तरफ भी लगानी है। तो ये थ्री इंच पे मैंने दोनों तरफ इस पे सिलाई लगा ली है। अब इसे सीधा कर लीजिए। ये देखिए तो ये हमारा सीधा हो गया। अब नीचे बेस के साइज़ का मैंने कार्डबोर्ड लिया है, हम कार्डबोर्ड को इंसर्ट कर लेंगे इस तरीके से और अब हम इसके कॉर्नर्स बनाएंगे। तो कार्डबोर्ड इंसर्ट हो गया। इस तरीके से कॉर्नर्स बनाने हैं। तो ये मोटा है तो इस पर सिलाई नहीं लगेगी, तो मैं सुई और धागे से इसके कॉर्नर्स बना लूँगी चारों के चारों। तो यहाँ से इस तरीके से पकड़ना है, सुई और धागे से हल्का सा ऊपर से इसे स्टिच कर लीजिए, इससे हमारी शेप बिल्कुल बनी रहेगी। तो चारों कॉर्नर से मैं इसे अच्छे से स्टिच कर लूँगी। ये देखिए तो ये हमारा दूसरे वाला ऑर्गेनाइज़र भी बिल्कुल रेडी हो गया है। तो एक jeans से हमारे देखिए दो ऑर्गेनाइज़र बन गए। तो मैंने इस तरीके से इसमें कपड़े रख लिए हैं। तो आप कपड़े रखने के लिए, कुछ भी रखने के लिए देखिए यूज़ कर सकते हैं। तो कोई फॉर्म नहीं लगा, कोई लाइनिंग नहीं लगी और एक ही jeans से हमारे दो बहुत ही प्यारे ऑर्गेनाइज़र देखिए बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो एक ऑर्गेनाइज़र ये बनाया है हमने, एक मैंने आपको भी दिखाया पहले बना के। तो एक jeans में से ये दो ऑर्गेनाइज़र आपके ईजिली बन जाएंगे। तो देखिए बिल्कुल सिंपल, इजी और आसान तरीके से बिना लाइनिंग के, बिना फॉर्म शीट के ये हमारे दोनों ऑर्गेनाइज़र्स बिल्कुल रेडी हो गए हैं। आप इसमें हैंडल लगाना चाहें तो साइड में लगा सकते हैं। देखिए बिल्कुल रेडी है।
तो चलिए शुरू करते हैं आइडिया नंबर थ्री से।
तरीके से पुरानी पैंट का, तो आपके पास कोई भी पुरानी पैंट हो, jeans की पैंट हो, नॉर्मल पैंट हो, आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इस तरीके से उसे अलग कर लेना है। तो पहले मैंने बीच में से अलग किया, फिर लेग पोर्शन की तरफ से इसे अलग कर लिया है। ऐसे करने से क्या होगा, हमारे पास काफ़ी सारा कपड़ा हमें मिल जाएगा इसमें से कट करने के लिए। तो यहाँ से भी हम इसे देखिए बीच में से कट कर लेते हैं।
तो ये हमारे पास दो लेग पीसेस आ गए तो हमें दो ही पीसेस कट करने हैं जो हम इसमें से कट करेंगे। पीसेस कट करने से पहले देखिए मैंने इसकी पॉकेट को निकाल दिया है। पॉकेट निकालने के बाद वापस मैंने इस पर सिलाई लगा लिया तो हमारे पास काफ़ी लंबा इसमें से पीस निकल के आ जाएगा। तो देखिए मैंने रेक्टेंगल पीस कट कर लिया है, इसके मेज़रमेंट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके नीचे मैंने रखा है राइस बैग और उसके चारों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे। अगर आप जीन्स वाली पैंट यूज़ कर रहे हैं तो आपको राइस बैग यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, तो ये हमारा हो गया। अब हमें एक और पीस कट कर लिया है मैंने, सेम उसमें भी मैंने राइस बैग लगा के रेडी कर लिया है। उसके मेज़रमेंट भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब इन दोनों पीसेस को हम आपस में ज्वाइन करेंगे। तो ये फर्स्ट वाला पीस है जो हमने सबसे पहले रेडी किया था, उसका सेंटर पॉइंट लेना है और ये जो दूसरे वाला पीस है इसका सेंटर पॉइंट लेना है। दोनों सेंटर पॉइंट को आपको आपस में मिला लेना है और मिलाने के बाद आपको इस पर पूरा लंबाई में सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद हम इसे दूसरी तरफ को पलट लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और दूसरी तरफ को ये जो हमारा लंबे वाला पीस है इस पे हम यहाँ पे दो इंच का पहले कट लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं इंसर्ट करने वाली हूँ ज़िप। अब हम इसे कट करके अलग कर लेंगे और सेम साइज़ की हमें ज़िप लेनी है। ज़िप की सीधी तरफ आपको अंदर की तरफ रखते हुए सिलाई लगानी है। उसके बाद इसे दूसरी तरफ को फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर आपको टॉप स्टिच लगा लेना है। अब आपको इसे दूसरी तरफ को रखना है इस तरीके से और इस पर भी सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद इसे भी आपको अंदर की तरफ पलटते हुए इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेना है। तो ये हमारा हो गया। अब हमें इसमें डालने हैं रनर। तो एक रनर हम वहाँ से और एक रनर हम यहाँ से इसमें इंसर्ट कर लेंगे दोनों तरफ से। तो रनर इंसर्ट हो गए हमारे। अब हमें क्या करना है, अब मैं आपको बताती हूँ इसे सिलना कैसे है। देखिए तो बहुत ही इजी है देखिए इसे स्टिच करना। और ये हमारा दो पीसेस देखिए इस तरीके से जॉइन होंगे, हमारा बॉक्स बन जाएगा। ये देखिए फर्स्ट टर्न आपको इस तरीके से करना है, यहाँ पे सिलाई लगानी है। उसके बाद दूसरी तरफ से भी सेम आपको यही प्रोसेस रिपीट करना है और यहाँ पे भी आपको सिलाई लगा लेनी है। हो गया। उसके बाद हमें ऊपर की तरफ फिर इसे, ये देखिए तो इतना बन गया। इसके बाद फिर इसे यहाँ पे देखिए ऐसे पकड़ते हुए इसके ऊपर रखना है और यहाँ पे भी आपको सिलाई लगा लेनी है। सेम यही प्रोसेस आपको दूसरी तरफ भी रिपीट करना है। ये देखिए यहाँ पे भी सिलाई लगा लीजिए। तो ये हमारा देखिए आधा बॉक्स शेप बन गई। अब हम ये ऊपर वाला ज्वाइन करेंगे। तो पहले साइड वाले पकड़ने हैं दोनों। मैं आपको पिन करके दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है, फिर इसके सामने वाली साइड पकड़नी है आपको बिल्कुल पैरेलल साइड, और यहाँ पे भी आपको पिंस लगा लेनी है। तो दोनों तरफ देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब आपको लगानी है इसके फ्रंट वाली साइड स्टिचिंग, यहाँ पे ये देखिए। तो अगर आप इस तरीके से सिलाई लगाएंगे तो बहुत ईजिली आपकी सिलाई लग जाती है। तो ये लगा ली हमने सिलाई, तो हमारा देखिए बॉक्स शेप में बिल्कुल बन के रेडी हो गया। अब हम इसे सीधा करते हैं और मैं आपको बताती हूँ इसमें हैंडल्स कैसे लगाने हैं। तो इसे सीधा करके अच्छे से सारे रफ एजेस अच्छे से पूरे कॉर्नर्स निकाल लीजिए। ये देखिए जिप के साथ तो दो रनर हमने इसमें डाले हैं। अब हम बना लेते हैं इसके लिए हैंडल। तो हैंडल बनाने के लिए nine inch into four point five inch के दो पीसेस लेने हैं आपको और आपको फोल्ड करके इन पे सिलाई लगा लेनी है दोनों पे। अब ये अटैच कहाँ करने हैं, ये जो हमारी कॉर्नर वाली साइड है जिप वाली, यहाँ पे आपको अटैच करने हैं, एक इस तरफ और एक बिल्कुल इसके सामने वाली दूसरी तरफ। तो हैंडल को फोल्ड करना है, देखिए स्ट्रैप जो हमने बनाई है इस तरीके से हम इस पे लगाएंगे इसे। तो मैं पिन अप करके दिखाती हूँ आपको कैसे लगाना है। तो ये मैंने अटैच कर लिया हैंडल, एक हैंडल हमारा इस तरफ आ गया और सेम एक हैंडल हमारा इस तरफ आ गया, ये देखिए। और ये हम अंदर हमारा अंदर आ गया काफ़ी ज़्यादा स्पेस। तो मैं आपको रख के दिखाती हूँ इसमें साड़ियाँ साड़ियाँ रख सकते हैं, कुछ भी हैवी से हैवी साड़ियाँ भी आपकी इसमें ईजिली आ जाएंगी। शॉल, साड़ी, कुछ भी ऑर्गेनाइज़ करने के लिए आप इस ऑर्गेनाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, तो मैंने काफ़ी हैवी हैवी साड़ियाँ इसमें रखी हैं और काफ़ी सारी साड़ियाँ हमारी इसमें आ गई हैं। तो ये हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के देखिए बिल्कुल रेडी हो गया। तो सिर्फ एक पैंट चाहिए आपको और राइस बैग हो। अगर आप जीन्स वगैरह की पैंट यूज़ कर रहे हैं तो आपको राइस बैग भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से देखिए हमारा बन के रेडी हो जाता है।
तो बहुत ही सिंपल है देखिए इसे बनाना। आपके पास कोई भी पैंट हो, ट्राउज़र हो, उसमें से आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ, आइडिया नंबर फोर।
वाली हूँ पुरानी पैंट का। तो देखिए पुरानी पैंट तो हर किसी के घर में होती ही है। नॉर्मल ट्राउज़र भी आप यूज़ कर सकते हैं, जीन्स की पैंट भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम बनाने वाले हैं देखिए इस तरीके का स्टोरेज बैग। इसमें मैंने कोई फॉर्म वगैरह, कोई लाइनिंग, कोई राइस बैग यूज़ नहीं किया है, क्योंकि जीन्स का कपड़ा वैसे ही बहुत मोटा होता है। तो आप इस ऑर्गेनाइज़र को बहुत ईजी तरीके से घर पे बना सकते हैं। तो बहुत ही ईजी है, ढेर सारे कपड़े इसमें स्टोर करके रख सकते हैं। तो पुरानी पैंट का ये आइडिया I hope आपको पसंद आएगा। तो चलिए बिना डिले के हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने पैंट ले लिया और बॉटम में से इसका जो मोटे वाला हिस्सा होता है उसे अलग कर लिया है, देखिए जो सिलाई वाला होता है। उसके बाद यहाँ से आपको निशान लगाना है देखिए अप्रॉक्सीमेट ट्वेंटी इंच पे। तो देखिए ट्वेंटी इंच पे मैंने निशान लगाया और मैंने इसे कट कर लिया।
उसके बाद हम इसे साइडों से भी ये जो इसकी साइड वाली सीम होती है मोटे वाली, इसे अलग कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से। तो ये जो मोटे वाली थिक वाली सीम थी, ये सिलाई मशीन में आपकी सिलाई नहीं लगेगी तो उसे मैंने अलग कर लिया। अब सेम ऐसे ही हमें एक और पीस कट कर लेना है दूसरे वाले लेग पोर्शन में से। तो हमारे पास ये दो पीसेस आ जाएँगे देखिए। इसकी भी मैं साइड सीम अलग कर लेती हूँ। अब हमें क्या करना है, दो पीसेस आ गए, इन दो पीसेस को हम ज्वाइन कर लेते हैं और एक हमारे पास लंबा रेक्टेंगल पीस आ जाएगा। तो एक के ऊपर एक रखा देखिए और सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली। अब ये थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा है तो हम इसे पहले बराबर कर लेते हैं इसकी लेंथ को। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से थोड़ा तिरछा है तो हम इसे बराबर स्ट्रेट कर लेते हैं। तो यहाँ से मैंने इसे सीधा कर लिया और यहाँ से भी हम इसे सीधा कर लेते हैं। तो ये हमारे पास एक रेक्टेंगल पीस आ गया ट्वेंटी इंच और ऐसे ये मेरे पास आ गया ज्वाइन करने के बाद थर्टी टू इंच। अब हमें क्या करना है, पैंट का ये जो ऊपर वाला हिस्सा है यहाँ से हमें दो रेक्टेंगल पीस सॉरी दो स्क्वायर पीसेस कट करने हैं एट बाय एट इंच के। तो एक हमारा इस तरफ से कट हो जाएगा देखिए और एक हमारा दूसरी तरफ से कट हो जाएगा। इससे हमारी साइड्स बनेंगी। तो हमें बस तीन ही पीसेस चाहिए, एक हमने बड़ा पीस बना लिया और दो ये छोटे pieces. Eight by eight inch के ये दोनों पीसेस आ गए। तो चलिए आगे बनाते हैं। तो अब हमें लेना है जो बड़े वाला हमारा रेक्टेंगल पीस था वो लेना है, उसके साथ हम इन छोटे पीसेस को ज्वाइन करेंगे। तो ये मैंने ले लिया। पहले हम यहाँ पे निशान लगा लेते हैं। तो फर्स्ट निशान लगा लिया, इसे रखना है, यहाँ पे निशान लगाना है। तो हमारे पास निशान आ गया। अब ये वाले पीस को इस तरीके से रखना है और यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे इस पर। साइडों से वन फोर्थ इंच थोड़ा थोड़ा छोड़ देना है, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा लीजिए। सेम मेथड आपको इस तरफ भी फॉलो करना है। पहले निशान लगाया, उसके बाद इसको साइड को रखना है और सिलाई लगा लेनी है। तो दोनों तरफ देखिए हमने सिलाई लगा ली। अब इसे पलटना है, देखिए इस तरीके से पकड़ते हुए यहाँ पे आप सिलाई लगा लीजिए और एक सिलाई इस तरफ, ये देखिए। तो देखिए दोनों तरफ हमने इस पे सिलाई लगा ली है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसमें ज़िप लगानी है। तो मैंने नॉर्मल ज़िप ले ली जो बैग में लगती है और एक कॉर्नर से देखिए पूरे राउंड में हमारी ज़िप लगेगी। इसे आपको इस तरीके से बिछाना है ये ऐसे है, इसे ऐसे इस तरीके से फ्लैट बिछा लीजिए और पूरा राउंड में हम ज़िप लगा लेंगे। तो ज़िप ली है मैंने देखिए इसके बराबर, यहाँ से लेके यहाँ तक जो पूरी आ जाए। अब आपको कर लगानी कैसे है देखिए, ये ज़िप की सीधी तरफ है, इसे आपको पलट लेना है और यहाँ पे इसके ऊपर रखना है और एक तरफ से आपको सिलाई लगाना शुरू करना है और पूरा राउंड में घुमाते हुए देखिए इस तरीके से इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो ये ज़िप लगाने का बहुत ही ईजी तरीका है। देखिए यहाँ तक हम पूरा इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली। अब आप इसको पलट लीजिए और पलटते हुए इसके ऊपर टॉप स्टिच बैठने वाली सिलाई लगा लीजिए। तो ये हमारा जॉइन हो गया देखिए। तो अब हमें ये ज़िप का जो दूसरा पार्ट है वो फ्लैप के ऊपर लगाना है। उसके लिए हमें क्या करना है, इसे हमें देखिए इस तरीके से सेंटर पॉइंट लेना है। यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे तो हमारे पास एक रेफरेंस पॉइंट आ जाएगा जहाँ से हमें ज़िप लगानी है। दूसरा आपको सेंटर पॉइंट का निशान लगाना है यहाँ पे इस तरफ, ये देखिए। अब सेंटर पॉइंट को आपको सेंटर पॉइंट से मिलाना है, जो हमने दो निशान लगाए थे, ये वाला निशान यहाँ पे मिलाना है। और देखिए गोल घुमाते हुए इस तरीके से हम ज़िप को अटैच कर लेंगे। तो मैं आपको पिन करके दिखाती हूँ, आप डायरेक्टली सिलाई मशीन से सिलाई भी लगा सकते हैं। तो ये मैंने इसे पिन कर लिया और यहाँ तक हम निशान लगा लेते हैं कि कहाँ तक हमारी इसमें ज़िप लगनी है। देखिए तो ये हमारा आ गया यहाँ तक, ये मैंने इसे पिन कर लिया। और यहाँ पे हम निशान भी लगा लेते हैं एक ज़िप के ऊपर की तरफ कि हमारी ज़िप यहाँ तक अटैच होनी है, देखिए इस निशान तक। और सेम ऐसे ही निशान हम दूसरी तरफ भी लगा लेते हैं। ये देखिए यहाँ तक हमारी ज़िप अटैच होनी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम ज़िप को यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के लिए हम इसे ओपन कर लेते हैं ताकि हमें सिलाई लगाने में इजी हो जाए। तो ये मैंने इसे ओपन कर लिया और चलिए अब हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं यहाँ से यहाँ तक। तो देखिए जैसे मैंने पिनअप किया हुआ था वैसे ही हम यहाँ से शुरू करेंगे सिलाई लगाना, इस वाले निशान से अपने जो हमने लगाया है, और पूरा लंबाई में हम सिलाई लगा लेंगे दूसरे कॉर्नर तक। तो बस पिंस को निकालते रहिए और दूसरे एंड तक जो हमने निशान लगाया जहाँ तक पिन किया है वहाँ तक इस पर सिलाई लगा लीजिए। तो अगर आप इस तरीके से ज़िप लगाएंगे तो बहुत ईजिली आपकी ज़िप अटैच हो जाती है। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली है और ज़िप हो गई है हमारी अटैच यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये ज़िप अटैच हो गई। अब इस पे भी आपको टॉप स्टिच लगा लेना है। देखिए दूसरी तरफ को इसे टर्न करना है और बैठने वाली सिलाई लगा लीजिए पूरा एक तरफ से लेके यहाँ तक। तो बैठने वाली सिलाई मैंने लगा ली है। अब आपको क्या करना है, इसमें रनर को इंसर्ट करना है। उसके लिए देखिए हमें दोबारा से इसके सेंटर पॉइंट्स को मिला लेना है जो हमने पहले लगाए थे।
और पूरा ज़िप को आपको एक बार दोबारा से नाप लेना है। और अगर आपकी ज़िप यहाँ पे छोटी बड़ी होती है, कुछ एक्स्ट्रा होता है तो उसे बराबर कर लेना है देखिए। तो ये मैंने पूरा अच्छे से पिनअप कर लिया है ज़िप को, ताकि ये हमारा बिल्कुल अच्छे परफेक्टली रनर इसमें इंसर्ट हो जाए। ये देखिए। तो ये हमारा बिल्कुल बराबर आ रहा है ज़िप के दोनों एंड्स और सेम इसी तरीके से हम दूसरी तरफ़ से भी इसे पिन कर लेते हैं। बस अब आप इसमें दोनों तरफ़ से रनर को इंसर्ट कर लीजिए। तो एक रनर हम इस तरफ़ से इंसर्ट करेंगे देखिए और एक रनर इस तरफ़ से। तो दोनों तरफ़ से रनर को मैंने इंसर्ट कर लिया, एक्स्ट्रा जिप को अब आप कट कर लीजिए दोनों तरफ़ से। अब थोड़ा सा जिप को खोलते हुए इसे अंदर की तरफ़ को टर्न कर लीजिए। अब जो हमारी साइड वाली सिलाई रह गई है, ये वाली सिलाई हम लगाएँगे। तो जस्ट आपको इसे इस तरीके से पकड़ना है और यहाँ पे आपको पूरा लंबाई में सिलाई लगा लेनी है। तो दोनों तरफ़ देखिए हमने सिलाई लगा ली। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं और हम इसके में हैंडल्स लगा लेते हैं। तो जो हमारे पास जीन्स का कपड़ा बचा हुआ था उसमें से भी आप हैंडल्स लगा सकते हैं, नहीं तो मेरे पास रेडीमेड पड़ा है देखिए स्ट्रिप्स, इसके मैं हैंडल बनाऊंगी। ये मैंने ली है 7.5 इंच की। तो इसे जस्ट हम देखिए इस तरीके से यहाँ पे साइड में लगा लेंगे। तो जस्ट फोल्ड करना है इस तरीके से, दोनों तरफ आपको सिलाई लगा लेनी है। एक हैंडल इस तरफ और एक हैंडल आपको इस तरफ लगाना है। तो देखिए दोनों हैंडल्स को मैंने अटैच कर लिया है और ये हमारा देखिए बैग बन गया है। तो अभी मैं इसको आपको फाइनल मेज़रमेंट भी बता दूंगी लास्ट में। नीचे की तरफ मैं इसमें रख रही हूँ कार्डबोर्ड, ताकि जो भी कपड़े मैं तय लगा के रखूँ वो बिल्कुल भी ख़राब ना हो। उसके बाद जो भी आप कपड़े रखना चाहते हैं, मैं डबल में रख रही हूँ, आप चाहें तो सिंगल में ट्राउज़र वगैरह, पैंट वगैरह, जीन्स वगैरह प्रेस किए हुए जैसे पैंट वगैरह होती हैं वो भी लंबाई में इसमें रख सकते हैं। तो मैं इसमें सारे कपड़े रख लेती हूँ, फिर आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने सारे कपड़े इसमें रख लिए हैं और इस तरीके से आया इसका फाइनल लुक। तो बहुत ही प्यारा हमारा स्टोरेज बैग ये बन के रेडी हो जाता है। बहुत सारे कपड़े देखिए इसमें आ गए हैं, स्टोर हो गए हैं। तो डबल साइडेड है, दो तरफ देखिए आप फोल्ड करके कपड़े रख सकते हैं। तो चलिए एक बार इसके फाइनल नाप बता देती हूँ किस नाप का रेडी हुआ है। यह है अप्रॉक्सीमेट एट इंच और ऐसे है नाइन इंच और ऐसे अप्रॉक्सीमेट 19 इंच के करीब ही हमारा रेडी हुआ है। तो बहुत इजी था देखिए, कोई फॉर्म कोई लाइनिंग नहीं है और पुरानी पेंट हम सभी के पास होती ही है। तो आप इस तरीके का स्टोरेज बैग बना सकते हैं। और जैसे अब सर्दियां आ गई हैं तो गर्मियों के कपड़े स्टोर करके दीवान में रखना हो तो रख सकते हैं। जैसे हम चुन्नी वगैरह में बांध के रखते हैं तो आप उसके बजाय देखिए ये सिंपल सा स्टोरेज बैग बना सकते हैं और अपने कपड़ों को स्टोर कर सकते हैं। तो I hope आपको ये छोटा सा आइडिया भी पसंद आया होगा।
ये वाला आइडिया तो मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया था, लेकिन बहुत से सब्सक्राइबर थे जो पुरानी जीन्स के आइडियाज़ पूछ रहे थे, इसलिए मैंने इसे भी उसमें क्लब कर दिया। तो अगर आपने देखा हुआ है तो इस वाले आइडिया को स्किप कर दीजिएगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ, आइडिया नंबर फाइव की तरफ।
बहुत ही इजी तरीके से बहुत ही प्यारा बैग इसे कोई भी बना सकता है। अगर आपको थोड़ी बहुत भी सिलाई करनी आती है तो आप इसे ईज़िली बना सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमें इस तरीके से लेग पोर्शन में से मैंने जीन्स को कट कर लिया है। अब हम इसमें से दो स्ट्रेट पीसेस कट करेंगे और फिर उन्हें जॉइन करके एक सिंगल पीस बनाएँगे। फिर उस सिंगल पीस से हम बैग को बनाएँगे। तो बहुत ही ईजी और नई ट्रिक से हमने इसे बनाया है। ये देखिए, तो मैंने इस तरीके से लेग पोर्शन में से देखिए कट कर लिया है। तो इसके लिए आपको कोई बड़ी jeans की ज़रूरत नहीं है। अगर लेडीज़ वाली स्लिम फिट jeans है तो उससे भी आप बना सकते हैं। ये देखिए, तो सिलाई लगा के मैंने एक सिंगल पीस इस तरीके से रेडी कर लिया है। अब हम यहाँ पे टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ये मैंने टॉप स्टिच लगा लिया। तो देखिए, एक सिंगल पीस मेरे पास रेडी हो गया इस तरीके से। ये हो गया मेरे पास 19 इंच बाय 30 इंच का एक रेक्टेंगल पीस आ गया। अब हमें चाहिए इसके अंदर के लिए एक पीस लाइनिंग। तो मैं सीमेंट वाली बोरी यूज़ कर रही हूँ, प्लास्टिक वाली, और लाइनिंग के लिए कोई भी कपड़ा आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो सेम साइज़ का देखिए मैंने कट कर लिया, जो jeans वाला कपड़ा था उसी के साइज़ का कट कर लिया है। अब हम मेन फैब्रिक लेंगे और सबसे पहले हम इसमें स्ट्रैप लगाएंगे। तो मैं रेडीमेड स्ट्रैप यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो jeans में से कट करके भी लगा सकते हैं। तो सेंटर में से दो दो इंच का हमें निशान लगाना है। उसके बाद आपको स्ट्रैप को रखते हुए सिलाई लगा लेनी है दोनों तरफ। ये मैंने स्ट्रैप को अटैच कर लिया। अब हम इसे चारों तरफ से शेप देंगे। 2.5 इंच बाय 2.5 इंच की हमें इसे चारों कॉर्नर से शेप देनी है। देखिए इस तरीके से चारों कॉर्नर से मैंने इसे शेप दे दी है। अब हमें क्या करना है, अब हमें लाइनिंग वाला पीस नीचे रखना है इस तरीके से। इसके ऊपर ये अच्छे से पिनअप कर लीजिए। देखिए मैंने अच्छे से इसे पिनअप कर लिया है। अब हम इसके चारों तरफ सिलाई लगाएंगे, एक तरफ से छोड़ देंगे सीधा करने के लिए। चारों तरफ सिलाई लगा ली, देखिए थोड़ा सा छोड़ दिया है। अब जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लीजिए उसी शेप में। और जहाँ पे हमारे छोटे-छोटे कॉर्नर्स हैं वहाँ पे छोटे-छोटे नोचेस लगा लीजिए ताकि ये ईज़िली बिल्कुल टर्न हो जाए। ये देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे कट, छोटे-छोटे नोचेस लगा दिए। अब आप इसे सीधा कर लीजिए, हम इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाएंगे। ये देखिए मैंने इसे सीधा कर लिया है।
अच्छे से सारे कॉर्नर्स निकाल के अब जहाँ से हमने ओपन से सीधा किया था, वहाँ से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लीजिए और उसके बाद वन फाइव फोर्थ इंच की पूरे पे सिलाई लगा लीजिए। ये मैंने स्टिच कर लिया और चारों तरफ़ देखिए थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़ते हुए पूरे पे सिलाई लगा ली है। तो फिनिशिंग के साथ हमारा पीस रेडी हो गया। आप चाहे तो अंदर की तरफ़ पॉकेट लगा सकते हैं, मैं नहीं लगा रही हूँ। अब हमें इसके दोनों साइडों पे सिलाई लगानी है। इस तरीके से फोल्ड करना है वन इंच पे और हम इस पर सिलाई लगाएँगे। इस तरीके से सिलाई लगाने से क्या होगा? आ, हमारा अलग से हमें इसमें पाइपिंग सी नहीं लगानी पड़ेगी अलग से साइड नहीं जोड़नी पड़ेगी इससे हमारा बहुत प्यारे से पाइपिंग के साथ साइड्स बन जाएँगी। तो चलिए हम सिलाई लगाते हैं। तो 18 नंबर की आपको नीडल यूज़ करनी है सिंपल सिलाई मशीन। इस तरीके से वन इंच पे आपको फोल्ड करना है और इस पर हम पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। तो पूरा लंबाई में एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए मैं आपको क्लोज़अप में दिखा रही हूँ बिल्कुल। पूरे एक कॉर्नर से लेके दूसरे कॉर्नर तक इस पर सिलाई लगा लीजिए। दोनों तरफ़, दूसरी तरफ़ भी हमें इसी तरीके से सिलाई लगानी है। ये मैंने फोल्ड कर लिया, इस पर भी सिलाई लगा लीजिए। तो वन इंच आपको फोल्ड करना है और साइड से वन बाय फोर्थ इंच की आपको सिलाई लगानी है। ये मैंने पूरे पे सिलाई लगा ली। तो देखिए इस तरीके से कुछ पाइपिंग जैसी आपको दिखाई देगी ऊपर की तरफ़। ये देखिए इस तरीके से आपको ये डिज़ाइन दिखाई देगा। अब हमें क्या करना है, हम इसके साइडों की सिलाई लगा लेते हैं। तो दोनों तरफ़ साइडों पे इसके सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए दोनों तरफ़ साइडों पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम इसका बेस बनाएँगे। तो इस तरीके से आपको फ्लैट बिछाना है। फ्लैट बिछाते हुए इस पर सिलाई लगानी है। तो दोनों तरफ़ बेस पे सिलाई लगा लीजिए। ये मैंने सिलाई लगा ली, दूसरी तरफ़ भी सिलाई लगा लीजिए। तो दोनों तरफ़ सिलाई लग गई। अब इसे सीधा कर लीजिए। तो देखिए हमें इसमें अलग से पाइपिंग नहीं लगानी पड़ती। तो देखिए कितना प्यारा साइड से पाइपिंग जैसा डिज़ाइन भी बन गया, साइड्स भी हमें अलग से जॉइन नहीं करनी पड़ी। अब हम इसमें ज़िप लगाएँगे। तो 19 इंच की मैंने ज़िप ली है। ज़िप हमें यहाँ ऊपर की तरफ़ लगानी है। तो यहाँ से आपको निशान लगाना है। वन इंच पे निशान लगा लीजिए और इसी निशान के ऊपर हम ज़िप लगाएँगे। ज़िप की सीधी तरफ़ अंदर की तरफ़ रखनी है निशान के ऊपर और हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। सीधी तरफ़ अंदर की तरफ़ है।
और उस निशान के ऊपर रखते हुए देखिए हम इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। तो एक साइड से अटैच हो गया। अब हम ज़िप का एक पोर्शन निकाल देते हैं। ये देखिए, ये मैंने ज़िप का दूसरा पोर्शन हम निकाल देंगे अब। ये मैंने दूसरा पीस निकाल लिया, इसे हम दूसरी तरफ लगाएंगे बिल्कुल ऐसे ही। ये देखिए दूसरी तरफ को मैंने पलट लिया, यहाँ से भी वन इंच का निशान लगा लीजिए। निशान लगाने के बाद ये देखिए इस ज़िप की सीधी तरफ है, इसे आपको अंदर की तरफ रखना है जैसा हमने पहले लगाया था। ऊपर की तरफ रखते हुए इस पे भी सिलाई लगा लीजिए। ये मैंने सिलाई लगा ली, हमारी ज़िप अटैच हो गई है। अब हम इसमें रनर को इंसर्ट करेंगे और रनर इंसर्ट करने की वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी है, अगर आपको इंसर्ट करना नहीं आता तो आप वहाँ से देख सकते हैं। ये मैंने रनर को इंसर्ट कर लिया। अब हम इसे साइडों से पट्टी से फिनिश करेंगे। तो देखिए इस तरीके से जीन्स के ही पीसेस मैंने ले लिए हैं। यहाँ से इस तरीके से फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा लीजिए। ये मैंने सिलाई लगा ली, दूसरी तरफ को इसे पलट लीजिए और फोल्ड करते हुए हम इस पे सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, तो दोनों तरफ से इसे फिनिश कर लीजिए। ये देखिए इस तरफ से भी और दूसरी तरफ से भी, दोनों तरफ से मैंने ज़िप को फिनिश कर लिया। तो देखिए हमारा ये प्यारा सा लंच बैग बिल्कुल रेडी हो गया है। तो काफ़ी अच्छा बेस बना है, आपको साइड भी अलग से नहीं जोड़नी पड़ती इसमें, और साइड में पाइपिंग देखिए ऑटोमेटिकली बन जाती है। जो हमने लंबी एक सिलाई लगाई थी स्टार्टिंग में, उसकी वजह से पाइपिंग देखिए ऑटोमेटिकली बन गई और साइड्स भी हमारी बन गई। तो ना ही आपको अलग से साइड जोड़ने की ज़रूरत है और ना ही piping. Front side, back side, ये देखिए बेस भी काफ़ी अच्छा वाइट बेस बना है। टॉप पे हमारी ज़िप आ गई देखिए इस तरीके से ज़िपर ओपनिंग के साथ। और अंदर की तरफ देखिए प्रॉपर बहुत अच्छा स्पेस है, तो वन लीटर की आपकी पानी की बोतल भी इसमें ईजिली आ जाएगी। काफ़ी अच्छे साइज़ में ये हमारा बैग बना है। अंदर से प्रॉपरली फिनिश है, कहीं से कोई रफ एजेस नहीं दिखेंगे आपको। जिप के साथ हैंडल, ये देखिए तो हमारा प्यारा सा बैग बिल्कुल रेडी हो गया है। कोई कहेगा नहीं पुरानी jeans से बनाया है, देखिए आपने बिल्कुल नई ट्रिक के साथ सिंगल पीस ऑफ फैब्रिक से फोल्ड, न्यू फोल्डिंग ट्रिक से हमने इस बैग को बनाया है। तो देखिए बिल्कुल रेडी टू यूज़ है, बिल्कुल रेडी हो गया है।
तो प्लेन है बैग, इसे मैन, वुमेन, गर्ल्स वगैरह कोई भी यूज़ कर सकते हैं देखिए लंच बैग वगैरह के लिए। तो ये थे छोटे छोटे आइडियाज़ जो मैंने आपके साथ शेयर किए। तो सभी के सभी आइडियाज़ बहुत ही काम के हैं। I hope आपको पसंद आए होंगे। फिर भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन से वाला आइडिया सबसे अच्छा लगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.